न्यूस ऐटीन इंडिया नेना के मन मुताबिक नहीं है ये बड़ी खबर सुन लीजिए अब तक जो नतीजे आए उसमे सबसे ज्यादा उन उम्मीदवारों का बोल बाला है जो इम्रान खान के समर्थन से मैदान में उतरे हुए है जो इम्रान खान की पार्टी तहरी के इंसाफ से जुड़े हुए है जिने अपनी पार्टी के सिंबल पर जुनाव लड़ने की अजासत नहीं मिली तो निर्दलिये मैदान में उतराए और आकड़े आपको देखने चाहिए नवाज शरीफ की पार्टी को 50 सीटों पर जीत हासल हुई है बिलावल भुट्टों की पार्टी 40 पर और अन्य के खा तो शरीफ की पार्टी दूसरे नमबर पर इस वक्त दिखाई दे रही है और इसलिए हर कोई ये कह रहा है कि जो सेना चाहती थी क्या वाकी वो नहीं हुआ नवाज शरीफ की पार्टी पी एमेल नून ने 50 सीटे अब तक जीत ली है और बिलावल भुट्टों की पार्टी पी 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 ने 40 सीटों पर जीत दर्ज कर ली है जैसा मैंना आपको बताया ये तीन तस्वीरे टेलिविजन स्क्रीन पर आपके सामने आला कि जो तीसरी तस्वीर है उसमें आपको तौकीर रजा नज़र आ रहे हैं तीन तस्वीरे माफी चाहती हूँ दो तस्वीरे पाकिस्तान से थी और इस वक्त आप देख रहे हैं कि हिंदोस्तान में भी जाए वो हल्दवानी हो जाए वो उत्तरप्रदेश में बुल्डोजर का आक्शन हो तौकीर रजा बार-बार ये कह रहे हैं कि मैं गिरफतारी द बड़ा खेला हो गया है पाकिस्तान नाश्रल असेंबली में इस वक्त अगर सबसे ज्यादा जीत का पर्चम लहराता हुआ कोई चहरा नजर आ रहा है तो वो इंडिपेंडन्ट कैंडिडेट्स हैं जो समर्थन लिये हुए हैं इमरान खान का इमरान खान इस वक्त जेल में येस वी लव यू तो अनुन ने का तो आई लव यू टू लेकिन ये आई लव यू टू इस वक्त आकडों में तबदील होता हुआ नजर नहीं आ रहा है हमारे साथ रक्षा विशेशग्य करनल आरेसन सिंग साहब जुड़ चुके हैं और पाकिस्तान से राज़ुतिक विशलेशक कमर चीमा इस वक्त इसलामाबाद से हमारे साथ जुड़ चुके हैं आप दोनों का बहुत-बहुत स्वागत है कमर भाई शुरुआत आप से कर र रही है ठीक है को 75 के करीब पाकिस्तान तरीक इनसाफ है 50 के से जादा मुस्लिम लिग नवाज है और 40 के करीब जो है वो पीपल्स पार्टी है तो सिचुएशन यही नजर आ रही है कि सारी सियासी जमातें कोलेशन बनाएंगी माइनस इंडिपेंडेंट्स जो के इमरान खा के हैं फिलाल तो यही नजर आ रहा है लेकिन क्या सिचुएशन बिल्ड होती है क्या पीपल्स पार्टी और इंडिपेंडेंट्स आपस में मिल जाते हैं क्या बंगता है आगे आने वाले दिनों में यह भी चीज़ें देखने की हैं लेकिन यह कन्फॉर्म नहीं है अभी त देख रहा है नहीं अवाम ने उनको इतने वोट ही नहीं दिये वो सिर्फ पचास सीटें अभी तक जीत चुके हैं गो कि अभी सौ से ज्यादा हलकों के रिजल्ट आने हैं तकरीबन सौ के करीब जो रिजल्ट हैं वो आने हैं सो जो सौ सीटों के रिजल्ट आते हैं उस पे PMLN कितनी seats ले सकती है 20, 25, 30, 40 कितनी लेती है और independence जो के तहरीके इंसाफ के हैं वो कितने बनते हैं यह जो 100 polling station है उसका result आने के बाद पता चलेगा अभी result पूरे नहीं आए मेरा ख्याल लगल है 2 गेंटे में आजाने चाहिए maximum कर्णल आरसन भी हमारे साथ जुड़े हुए है कर्णल सिंग यह हुआ क्या है मतलब तस्वीर दिख रही थी कुछ और निकल गया कुछ और अब आएगा आगे क्या कोई नहीं जानता है ने मैं चीमा जी के साथ बिलकुल सहमत हूँ यह कोईलेशन गवर्मेंट बनेगी और यह जान ले कि इनकी जो एलेक्शन्स जो है मुझे इस बात में कोई हिचक नहीं है कहने में कि वो बाहर से स्क्रिप्टिड होती है और इनका बिलकुल साफ है कहना कि यह कोईलेशन सरकार बने चाहे वो जर्दारी की बने या नवाज शरीफ की बने लेकिन बनेगी कोईलेशन दूसरी बात क्या है कि यह जो इंडिपेंडेंडेंट्स के रूप में जो जीते हैं पीटी आई के लोक अब बाजार खुल जाएगी थोड़े दिर के बाद लिया का रुबिया जी और आप देखेगा कि अब बाजार में खरीद फरोख वहाँ पे शुरू हो जाएगा तीसरा चीज मैं यह भी बोल दूँ कि देखे मैंने किताब लिखी है दे मिलिटरी फैक्टर इन पाकिस्तान और मुझे तमाम एलेक्शन का स्मरण है लेकिन चीवा साहब मेरी बात से सहमत होंगे कि आज तक मैंने ऐसे इतना बड़ा वेव जब मैं रिलेटिव टर्म्स में बात करना हूँ किसी एक लीडर के फैवर में मैंने नहीं देखा है जितना अभी इमरान खान के मैंने फैवर में देखा है इसी इसी मसले को आगे लेकर जा रही हूँ कि किताब भी लिखी है लेकिन ऐसी वेव कमर भाई मतलब किसी नेता के लिए पाकिस्तान में नजर नहीं आई है इन फाक्ट कहते हैं कि अगर सेना चाले तो पत्ता नहीं हिलेगा लेकिन यहां पर मानना पड़ेगा कि इमरान ने वो सब जूट साबत कर लिया देखें जी इसमें कोई शक नहीं है इमरान खान का जो नेरेटिव है जो बियानिया है वो इंतहाई popular है और जैसे मैंने पहले कहा कि उनका narrative एंटी establishment है एंटी यूएस है और religious nationalism की वो बात करते हैं और वो इन चीज़ों की जो बात करते हैं लोगों ने ये चीज़ें बाय की हैं और पाकिस्तान के अंदर एक तासुर है इस हवाले से जो मजभी सियासी जमाते थी उन्होंने एक महौल बनाया हुआ है एंटी वेस्ट और इंस तरह की चीजों का सो इमरान खान ने उसको कैश की है नॉर्मली अगर देखा जाये तो पाकिस्तानी लोगों ने इमरान खान को इसलिए वोट नहीं किया कि उन्होंने बड़े development के काम किये हैं या वो बड़ा को historically पाकिस्तान की economy को reform कर पड़े हैं लोग उनको वोट इसलिए दे रहे हैं शिरफ उनकी बातों की वज़ा से तो पाकिस्तान की जो अवाम की जो understanding है वो और है और जो पाकिस्तान की जो state की needs है वो बिल्कुल different है तो यह बिल्कुल dichotomy चल रही है मुलक के अंदर के हमने जाना किस तरफ है और हमें चाहिए क्या तो लेकिन यह मानना बढ़ेगा सड़क की बात करेंगे अभी तो गड़े में है पूरी की पूरी जमूरियत और यह मुझे आपको बतानी की जरूरत नहीं है आप खुद यह मानते हैं कि वहां हर बार जन्रल इलेक्शन रिक्ड होते हैं हर बार वहां पर हाला जो ऐसे होते हैं कि आम जो अवाम है उसके बासंत कर रहे हैं तो कोई भरोसा तो होगा क्या वो भरोसा है ? हर दफ़ा जब इमरान खान आपोजिशन में होते हैं तो वो कहते हैं जी दूसरों ने लेक्शन चोरी किये अभी जब वो आपोजिशन में होंगे तो वो कहेंगे दूसरों ने लेक्शन चोरी किये मैं इस सेंस में ये कह रहा हूँ कि कोई भी पुलिटिकल पार्टी पाकिस् तो तीन चार चीजों पर जिसके जिकर किया कि वह एक एंटी स्टैबलिश्मेंट बिया उन्होंने लिया और वह कह देते कि अमरीका और फाउज ने मुझे मिलके निगाला है यह जो एक झाल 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 झाल